इस वीडियो में सीखेंगे एक समीज बनाना कुर्ते के नीचे आज कल वर्क आता है कुर्ते में तो उसके नीचे समीज पहन कर आप लाइनिंग बिना सूट पहन सकते हैं तो मैंने कोसिस की है एक आसान तरीके से समीज बताने की बनाने की, कटिंग करने की चंद मिन्टू का वीडियो है पूरा देखेंगे तो जरूर से समझ में आएगा तो देखते हैं और सीखते हैं देखें सबसे पहले तो कपड़े को डबल फोल्ड करने ना है और टोटल लेंद जो है कपड़े को इंच टेप से टोटल लेंद करनी है अपने को जितनी समझ चीए उतना टोटल लेंद पहला निशान आर्मोल का, दूसरा कमर का और तीसरा हिप्स का निशान इस तरह से ये निशान लगाएंगे और इस पर सीधी लाइन खैसलेंगे ये आर्मोल का निशान आप 5, 5, 6 इंच तक लगा सकते हैं कमर अपनी आई 13, 14 इंच पे हिप्स का निशान ये है 21, 22 इंच पे तो ये निशान इस तरह से आप लगा सकते हैं ठीक है मैं एक चोड़ा रखेंगे इसका थोड़ा ब्रोड रखेंगे तो यहां से इसको मैं करीवन साड़ी तीन इंच पे लगा रहा हूँ 3.5 इंच और करीवन साड़ी 5, 6 इंच पे आप सोल्ड लगा ले यहां पर चोथा हिस्सा सीने का प्लस 2 इंच, 3 इंच, 4 इंच आप ल्यूज रख सकते हैं इतना आप कुछ चाहिए ठीक है अपने साड़ी के अंच और यह कमर का हिस्सा तो कमर में वही चोथा हिस्सा जितना आप ल्यूज रखना चाहिए वैसे नॉर्मली आप इन तीजु में तीनु चीज में कमर और हिप्स और इनमें आप तीन इंची दो इंची या चार इंची ल्यूज रख सकते हैं आप पहनते हैं उस हिसाब से ठीक है और इन निशांस को है इस तरह से मिला लेना है ऐसे घेर जो है हिप से थोड़ा बढ़तावा रहे आदा एक इंची अंदर की तरफ नह रहे हैं तो ये सीधा सा फोर मुला है और इस तरह से आप इसमें सेप दे दे करिवन ये डेड़ इंची या सपास यहां रहना चाहिए इससे अंदर नहीं जाना चाहिए ठीक है और जो डीप नेक है वो हमेशा ज़्यादा ही बढ़ा रखें क्योंकि जो अपर वाला कमी जाता उसका बड़ा नेक उससे थोड़ा डीप इंची होना चाहिए एक इंची या सपास ही है इसलिए ये आठ इंची साड़ी आठ इंची तक आप इसे रख सकते है इससे ज़्यादा ज़्यादा डीप हो जाएगा तो इस तरह से इसको ब्रोड रखे और गोलाईल दे लेते हैं यहां से इस तरह से इस तरह से इसको गोलाईल लगा लेंगे तो ये समीज की मारकिंग हो गई और फ्रेंट और बैक नेक जो है अपना दोनों ही डीप कटिंगे और इस तरह से दोनों को बराबर काट लेते हैं ये पल्ले मेरे बिच्छेवे हैं ये डबल फोल्ड किया हुआ कपड़ा है मेरा जो मैंने आपको दिखाए नहीं है एक सिंगल साइड में थोड़ा कपड़ा निकल रहा है तो ये डबल है जैसे फ्रेंट और बैक दोनों पार्ट है यहां से आप थोड मार्जिन कभी टाई डिला करना हो तो डेड़ इंची दो इंची एक्स्टा रख सकते हैं तो इस तरह से एक्स्टा मार्जिन लेके इसमें कटिंग कर सकते हैं तो यह अपना एक समीज जो है कटिंग हो चुका है ठीक है और यहां पर कुटके लगा लें आप तो यह क्या कि उपर नीचे नहीं जाएगा कपड़ा और बिल्कुल सही आएगा ऐसे ही करके दूसरी तरफ पे इसके निशान लगा लेने हैं जो कि अपना फ्रंट पार्ट है तो फिक्स मार्किंग पे सिलाई अपनी आजाएगी इस तरह से तो यह मार्किंग भी हो चुकी कटिंग भी हो चुका अब इसकी जो है सिलाई बाकी है छोटा सा काम वो भी कर लेते हैं आशान है समीज बनाना सबसे पहले इसके सोल्डर जो कंदी है उसकी सिलाई लगाएंगे दोनों कंदी लगा लेते हैं कंदी लग चुकी अब इसमें उरेव पट्टी लगाएंगे गले पे और आर्मोल पे इन सभी जगे पे उरेव की पट्टी लगाएंगे इन चीजों में उरेव की पट्टी ही सही रहती है और सही बैठती है करिबन एक इंची के आसपास एक सवाइंची डेडी इंची तक ये काड़ सकते हैं ज्यादा चोड़ी पट्टी काटेंगे तो चोड़ी ही रहेगी इसलिए जितनी आपको जरुत है जितनी पट्टी आपको लगानी है और फिनिसिंग से दिखे उतनी ही चोड़ी काटें तो ये करीबन एक सवाइंची को खेंच केने रखे उसको हलका सा लिउजी रखे और बराबर दवाव में मशीन का जो गूंट बर का दवाव है फुट उसके बराबर दोन दवाव लगा दे इसी तरह से दोन वार्मोल्स में आप पट्टी लगा लें और गले में वी ऐसे ही लगेगी जो मैंने आराम से इ लगते हैं अंदर की तरफ पका करने का तरीका यही है कि जितनी आपको एक सेंटिमेटर चोड़ी पट्टी लगानी है उतना ही रखे बाकी अंदर टोटल मार्जिन है अपना उसको टोटल मार्जिन को अंदर कर देना है इस तरह से मार्जिन को पूरा अंदर कर देना है और वराम से आप पका कर सकते हैं इसको इस तरह से चोटी चीज चीज है इसमें गले का ध्यान रखना आपको और आर्मोल का ध्यान रखना है बाकी काम वैसे ही होता है जैसे सूट कटिंग करते हैं उसी तरह कैसे तरीके से तो इस तरह से मैंने इसको आर्मोल भी पका कर दिया गल फिटिंग का टांका लगा लेते हैं फिटिंग का टांका आप समीज में तीन चार इंची ल्यूज रखे ही चले हमेशा ठीक है वैसे सूट फिटिंग में रखते हैं दो इंची तो इसमें आप तीन इंची चार इंची एक्सरा ल्यूज रखे चले तो ये ज्यादा सही समीज के अंदर लेंद समीज कि आप अपने इसाब से रख सकते हैं अगर शूट लोंग हो तो बड़ी रख सकते हैं अगर आप कमर तक पहन पहना चाहते हैं तो कमर तक बना सकते हैं नाभी तक बनाते हैं तो वहां तक भी आप बना सकते हैं समीज चोटी बड़ी खूब साइड लग चुकी है साइड के लावए एक सिलाई ओर लगा लें टाइड डिला करना हो तो अब यहां पर इसको चोप को जो है गहर को मोड लेते हैं जितना अपने मार्जिन छोड़ा इसमें उतना दवाव लगा कर इसमें चार उतरब से इसकी मुड़ाई कर लेनी है बिल्कुल हाराम से इसको खैंचने का काम नहीं है नीचे वाले पल्ले को ही खैंच के रखें उपर वाले को हमेंसा खैंचने ही लियूजी रखें जो कि मैं हमेंसा आपको बताता रहता हूँ सूट्स में गेर मोडते हैं तो उपर वाले को मिशाल यूजी रखे नीच वाले पले को हलका सक है इसके रखे तो बिलकुल फिनिसिंग से आपका गेर सीधा स्ट्रेट आएगा ठीक है इस तरह से आराम से बराबर बराबर दबाब में जो है सिलाए लगा लेते हैं इसमें ये सिलाए लगा कर इसको भी नीचे से ऐसे ही मोड लेते हैं बराबर में इस तरह से ये मेरा काम है जो मेरा जो गेर है बिलकुल मुड़ चुका है ठीक है ये घहर मूड़ चुका है अपना और एक समीज भी करीब-करीब बनके तयार है इस तरह से ये देखिए समीज बनके तयार है आसान है आसानी से बना सकते हैं लाइक करना ने भूल येगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो काम भी जरूर से कर लीजेगा क्योंकि यहां पर मैं आसान और इजिली तरीके लेकर आता हूँ थैंक यू